Hey guys, welcome back to another video और आज की वीडियो में बात करेंगे इंडिया के टॉप 3 अकाडमी को कैसे जॉइन करें अगर आपकी एक चार सली के अट्रा के बीच में और आप किसी क्लब या अकाडमी में भी नहीं के रहें और आपको कुछ खास आडिया नहीं की पुटबॉल में कैसे गुरू करें तो यह वीडियो आपके लिए मैं आपके सजेस्ट करूँगा कि आप अकाडमी या पी कलब जॉइन करें इसकी में तीन रीजन्स है कि क्यों आपको अकाडमी जॉइन करने चाहिए आपका गेमप्ले काफी अच्छा इंप्रूब हो जाया कुछ साल के अंदर सेकंड वन आपको प्रॉपर डाइट और ट्रेनिंग्स मिलेगी और एक सही नॉलिज मिलेगी 3. आपके अंदर काफी अच्छे confidence बिल्डप हो जायागा क्योंकि आपके अच्छे प्लेयोज और पूचर के सान ट्रेन होने वाले है तो में यही तीन रिजन दे क्यों आपके अच्छे आपके अच्छे करने चाहिए आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज एक लाइक जरूर दें और अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब ली करें तो विदाउर वेस्टिंग टाइम लेट गेट स्टाइब अगर ये वीडियो कोई पैरेंट देखर अपने बच्चों के लिए तो उनके मन में सवाल ये जरूर आ रहा हो कि बच्चों की इस एडुकेशन का क्या मैं उनको बता देना चाहता हूँ अकाडमी फुटबॉल कोचिंग के साथ स्कूलिंग फैसलिटीज भी प्रवाइड करते हैं ना कि अवल फिजिकली बट मेंटली भी प्रिपेर किया जाता है ताकि कोई प्लेयर फुटबॉल के लाबा किसी और कुछ करना चाहे तो वो उसके लिए के पेबलत है इसलिए ओवर ओल डेवल्टमेंट फोकस किया जाता है अब में सवाल ये आता है कि हम किसी क्लब या अकाडमी को कैसे जोइन करें इसके में तीन तरीके हैं फर्स्ट वन डिरेट फी पे करके हार अकाडमी की कैकेगरी वाइज कुछ नकुछ फीज होती है उस पी को पे करके आप डिरेक अटमिश्न दे सकते हैं दूसरा तरीका त्रु टराय अउट्स तरीके पहते हैं अर और तर्विक ट्रायोट्स अर आपको क्लुप्स के थर्णॡिक कर वाय जाता है इसके लिए आपको अकाड़ी से पहले सी का्टाक्ट करना है third one through camps बहुत चाइडमी हर सीजन बहुत जैसे camps और उन camps के कुछ पीज होती है उन पीको पे करके आप camps attend कर सकते हैं और उन camps के थूध भी आप टीम में जगागा सकते हैं जैसे में example पीगा मिनिर्वा पंजाब एपसी का वो हर साल बहुत चैसे camps organize करवा था और अपने team के लिए वहां से player select करता है अब बात आता है जो player select हो जाते हैं उनके performance के हिसाब से उने scholarship दी जाती है For example, अगर आपको 90% scholarship मिलती है and let's suppose that academy की fee 1 lakh है तो आपको around 10,000 रुपे पे करना पड़ेगा और अगर आपको 100% scholarship मिलती है तो आपको एक रुपे भी देने की जरुवत नहीं है अब बहुत से player के मन में ये सवाला आ रहा हो कि ये academy वाले fee क्यों लेते हैं इसके पीछे बहुत से reason आप मैं clarify कर देना चाहता हूं ताकि आप थोड़े मचाओर हो जाए पहला reason कि इनकी जो funding होती है वो government के थुरू नहीं होती है private companies और agencies के थुरू होती है जिसके वज़े से इने कुछ percent share करना पड़ता है इन companies को दूसरर reason नहीं हो सबता है जो facilities प्रवाइड करता अगर ये free प्रवाइड करें तो ये loss में जा सकते हैं इसे free accommodation, training, diet, swimming pool, gymming और schooling पैसे जो की possible नहीं है तीसरा reason नहीं हो सबता है कि इनकी जो workers है, coaches है, management है इन सब को salaries भी देने पड़ती है तो उनके लिए पैसे कहां से आएंगे चौथा reason ही हो सबता है कि ये बिजनेस है और हर कोई चारता है कि जादा जादा मुनापा कमाई मेरा opinion यहां पर यह है कि आप club या पर academy इसलिए जोइन करें ताकि आप right technique डेवलब कर सकें एक professional football खेलना सीख सकें जब आप फुसलाइब हो जाएंगे देफिनेटली आपको club और academy पे करेगी वी आप गॉन सो फार एंड वी आपको डिसका सो मली थिंग लेक्स कम तो पॉइंट कि वो तॉप तॉप तरी अकाडमी इसका है यहाँ पर रेटिंग्स मैंनी देने माला ओल एंड फुटबॉल फेडरेशन ने अल्रेटी रेटिंग्स दे रहा है आप चाहे तो इनकी official website पर जाके चेक कर सकते है नंबर थर्ड पर आता है जमशेदपूर FC जमशेदपूर जाडगत अल्रेटर फुटबॉल फेडरेशन ने से 4 out of 5 रेटिंग्स दीए बिसिकली यह टाटा फुटबॉल फेक्ट अकाडमी से उरिजिनेर्ट हुआ है जिसका कापी अच्छा पुलाया बैला लीगा के अथलेटिक ओडी मैट्रेट के साथ और इनकी जो सीनय टीम है जमशेद पूरवसी वो ISL, FED, Super Cup ऐसे बहुत से लीग्स में पाटिस्पेट करती है और इनकी जो अकाटमें टीम है वो हेरो इलाइट लीग्स में पाटिस्पेट करती है नमबर सेकेंड में आता है Reliance Foundation Youth Sports, location Mumbai, Maharashtra पॉलिट अपुटपल फेटरेशन ने से 5 out of 5 रेटिंग्स दी है Reliance Foundation एक अलग से प्लाइट करती है जहां स्कूल और कॉलेजिस के बच्चों पे ज्यादा फोकस किया जाता है अगर आपको इस प्लाइट प्लाइट में पाटिसिपेट करना है तो आपको अपने स्कूल यापकी कॉलेजिस को रेइस्टर कराना पड़ेगा इनके Official Reliance Foundation के वेबसेट के थूँट और इस एकड़मी में आपको इनकी फंडिंग जो है वो बहुत ही अच्छी है No.1 पर आता है No Doubs, Bangalore FC Location, Bangalore, Karnatka All India Football Federation इसे 4 out of 5 रिटिंग्स दिया है लेकिन मुझे पता है यह 5 out of 5 डिजर्व करती है क्योंकि वोल्ड क्लास फैसलिटीज प्रवाइड करती है प्लेयर्स को That is why कि मैंने इसे No.1 पर रखा है इनकी जो senior team है वो बहुत से league में ना के बल कि पार्टिस्पेट करती है बलकि चैंपिन भी रह चुके है यहां तक कि यह AFC के runner-up भी रह चुके है और इनकी जो academy team है वो भी किसी से कम नहीं है वो भी बहुत से league में चैंपिन रह चुके है और इनकी जो academy team है वो hero elite leagues में पार्टिस्पेट करती है अब बात करते हैं कि इन academy में रहके है आपको कौन सी basic facilities में लेगी medical provisions आपके लिए physiotherapist doctors available रहेंगे यहां तक कि आपको automated external defibrillator जैसे equipment भी available रहेंगे और आपको medical insurance भी दी जाएगी सबको पता है कि यह physical sports है और injuries होना यहां पर common है अगर उसकी सही तरीके से treatment नहीं की गई तो वो धंसे recover नहीं हो पाएगा रिकवर ना होने के विज़े से वो injury permanent हो सकता है जिसके वज़े से आपको पूरा career भी बर्बाद हो सकता है और इसकी पूरी responsibility academy every club लेगा इस medical insurance के अंदर that is why this medical insurance is must अब बात करतें infrastructure and facilities players के लिए accommodation facilities available रहेंगे daily trainings होंगी proper diets दी जाएगे swimming pools available रहेंगे hydro exercises और hydrotherapies के लिए gymming भी available रहेंगा and apart from this schooling facilities is also being provided main चीज़ पर आते हैं और बात करते हैं fee structure पर मुझे 100% में पर शौर नहीं हो कि fee structure कितनी होगी क्योंकि हर academy की age character wise per head बहुत ही अलग अलग fees होती है लेकि मैं आप एक estimate जरूर लगा सकता हूँ कि approximate यह fee कितनी होगी मेरे इसाब से यह कुछ तो भी 1 lakh से लेकि 4 lakh के बीच में fee लाए करेगी अगर आप direct admission लेते हैं मतलब अगर आप direct admission लेते हैं तो आपको around 1 lakh to 4 lakh pay करना पड़ेगा और अगर आप try out से थुरू enter करते हैं इन academies में तो आपको scholarship मिल सकते है up to 100% जहां आपको एक रुपे भी देने की जरूवत नहीं है प्राक्टेस करते रहो no matter आपकी age क्या क्योंकि lockdown over होने के बाद trials बहुत जादा होंगी और trials के dates वेन्यू में अपने Instagram पे post कर दूमा तो आप महां पे जाके चेक कर सकते हैं मेरे Instagram के link description में है just go and follow it आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो अची लगी तो एक like और अपने दोस्तों के साथ जादा जादा शेयर करें और इस चैनल पे नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें कि मैं ऐसे बहुत से कॉंटेनर भी अप्लोड करने वालना यूटूब के by the way thank you so much for watching and listening me very carefully keep practicing stay safe see you soon guys in the next video